बांसुर पुलिस ने बांसुर में राशन डीलर की दुकान पर हुई चोरी का खुलासा किया है राशन के गेहूं से भरी पिकप वे बाइक साइड दो आरोपियों को गिरफतार किया है दोनों आरोपियों से 34 स्क्विंटल गेहूं घटना में प्रियोक्त वाहन पिकप बोले रो और मोटर साइकल बरामत की गई है अडिशनल स्पी श्रीमन मीना ने बताया की बांसो शेत्र के गाउं को थल में गत 30 दिसंबर की रात्री को राशन की दुकान का शटर तोड़ कर 54 कटे गेहूं चोरी कर लिए गए थे इसी प्रिकार गाउं भुपसेडा में 11 जनवरी को उचित मुल्य की राशन की दुकान क शटल तोड़ कर 20 क्विंटल गेहूं चोरी कर ले गए 17 जनवरी को ग्राम खेडा से राशन की दुकान का शटर तोड़ कर 103 कटे गेहूं के चोरी कर ले गए थे गेहूं से भरी पिक अप वे मोटर साइकल साइध धर्मीर पुत्र मोहन सिंग निवासी हाजीपुल वे प्रामना थे प्रत्रफ्ट अब गावास को ग्रफ्तार किया गया शेन और जनुर्वरी महा में दो दिक भॉप्सेड़ा है और खेड़ा इनमें चौरी और आंशन के प्रस्थे निनी में हमारे जो टीम है उसमें सियो बांसुर है और सेचो अफ्तार सिंधी और टीम के दोरा काफी अच्छे प्रयास किये और उसमें जो नकभजनी हुई थी उसमें आरोपियों को ग्रफतार कर लिए उनसे माल भी बरामत कर लिए गया है ग्रफतार कर और आगए जो भी उस्तास इन्होंने उस्तास में और कोई भी वार्दात कभूल करने के यदि कोई ऐसी संबान होगी तो इंट्रोगेशन वह सामने आ गए